जय हिंद दोस्तों, आज मैं बात करने जा रहा हूँ पड़ोसी के बारे में। देखिए, पड़ोसी को तो हम चुनते नहीं हैं, पड़ोसी मिल जाता है। आप कहीं घर लेते हैं, घर बनाते हैं, या फिर कहीं भी शुरू से ही आप वहाँ पे हैं, आपके पूर्वज वहाँ पर है, तो जो पड़ोसी होता है वो हमारे मन मुताबिक हो ऐसा होता नहीं है। कहीं नया घर भी लेते हैं तो आप पड़ोसी नहीं चुन सकते हैं कि मेरा पड़ोसी कैसा होगा। वो जो पड़ोसी हो तो पड़ोसी रहेगा ही, कैसा है कैसा नहीं है, कैसा व्यवहार का है, ये आपके और हमारे हाथ में नहीं होता है। बहुत सारे लोगों को कभी-कभी ऐसा पड़ोसी मिल जाता है या फिर ऐसा पड़ोसी रहता है जिससे इंसान परेशान हो जाता है, तंग हो जाता है, क्योंकि इतनी परेशानी खड़ी करता है पड़ोसी कि सोच भी नहीं सकता है अगला बंदा। मतलब आप काम में लगे हुए हैं, अपने काम से मतलब रखते हैं, आप शरीफ व्यक्ति है, इज्जतदार व्यक्ति है, लेकिन आपके पड़ोसी को ये सबसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अक्सर देखते होंगे आपके घर के सामने कूड़ा डाल देना, आपके घर के सामने गाड़ी लगा देना, रोज़ रोज़ तेज़ म्यूजिक के साथ गाना बजाना, जिससे आपको डिस्टर्ब होता है, आपके बच्चों के पढ़ाई लिखाई में डिस्टर्ब होता है। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे रास्ता ब्लॉक कर देना, रास्ते पे कोई सामान रख देना, या फिर बहुत सारे पड़ोसी ऐसे भी होते हैं जो जानवर पाल लेते हैं, गाय पाल लेते हैं, भैंस पाल लेते हैं और भी अन्य जानवर, बकरी पाल लेते हैं, और वो रास्ते पे ही बांधते हैं, जहाँ से आप निकलते हैं वहीं पे खड़ी कर देते हैं, वहीं पे चारा खिलाना, अन्य काम करते हैं, जिससे आपको बहुत डिस्टर्ब होता है, गाड़ी से आने जाने में दिक्कत होती है, उधर से निकलने में आपको परेशानी होती है। ऐसे बहुत सारी समस्या है, और भी सारी समस्या हो सकती है, नाली को लेकर भी परेशानी होती है। तो इसके लिए तो सबसे अच्छा हल है कि आप पहले पड़ोसी से बात करें, पड़ोसी से बातचीत करें ढंग से। लेकिन होता क्या है, ये सब करके बहुत सारे लोग थक चुके हैं। अगर आपका बदमाश पड़ोसी है, बेकार पड़ोसी है, जिसको इज्जत का कोई ठीक नहीं है, वह हमेशा आपसे लड़ने के मूड में रहता है, लड़ना चाहता है, आपको परेशान करना चाहता है, आप कुछ भी करके थक गए हुए हैं, बातचीत करके भी थक गए हुए हैं, तो ऑप्शन जो है आगे वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आपको करना क्या है। सारे चीज़ से जब आप उब गए हुए हैं, बात भी आपका नहीं सुन रहा है, आप बात करके भी थक गए हुए हैं, तो अगला ऑप्शन क्या होना चाहिए मैं आपको बता रहा हूँ, कानूनी प्रक्रिया, जिससे आपका पड़ोसी बिल्कुल सुधर जाएगा। पहले तो आप कहीं भी शिकायत करेंगे, कहीं भी शिकायत करेंगे, चाहे प्रशासन को शिकायत करेंगे, चाहे आप एसडीएम की शिकायत करेंगे, चाहे कहीं भी शिकायत करेंगे, थाने में शिकायत करेंगे, चौकी में शिकायत करेंगे, तो सबसे पहले क्या ज़रूरी होता है वो पहले जान लीजिए। कहीं भी शिकायत करने के लिए मैं रास्ता भी बताऊंगा कि कहाँ आपको शिकायत करना है, तो पहले आपको सबूत चाहिए। इसके लिए पहले एविडेंस आपको चाहिए, क्योंकि सारा चीज़ सबूत पे चलता है। आप कहीं भी जाएंगे शिकायत करेंगे तो पहले आपसे सबूत मांगा जाएगा। तो सबूत का व्यवस्था आपको कैसे करना है, पहले व्यवस्था कर ले, तब आगे कार्रवाई बताऊंगा क्या करना है आपको और सबूत कैसे इकट्ठा करें, ये सुनिए। आपको करना क्या है कि आपके घर के आगे जो कूड़ा डालता है, या फिर गाड़ी खड़ी करता है, या फिर कुछ भी करता है, जानवर बांध देता है, या फिर रास्ता ब्लॉक कर देता है, किसी भी प्रकार का परेशानी है, आपको करना क्या है, उसका वीडियो रिकॉर्डिंग कर लेना है। उसका वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहा है, मतलब आप बात करने भी उससे जा रहे हो, झगड़ने के मूड में रहता है या फिर कूड़ा फेंक रहा है कुछ भी, तो आप पहले से अगर बार बार ऐसा कर रहा है तो पहले से तैयारी में रहेंगे। आप छत के ऊपर से भी उसका वीडियो कर सकते हैं नीचे, या आसपास में कहीं खड़ा होकर किसी से वीडियो करवा सकते हैं। ये वीडियो बहुत बड़ा सबूत माना जाता है। आप एक दिन का वीडियो भी कर लेते हैं, ये आपके सबूत में ही काम आएगा। अगर कोशिश करें कि दो दिन तीन दिन का वीडियो कर ले तो और बेहतर और पुख्ता सबूत माना जाएगा इसे। या फिर अलग अलग एंगल में फोटोग्राफी भी कर सकते हैं, फोटो भी उसका खींच सकते हैं, वो भी सबूत के तौर पर मान्य है। इसके अलावा जब उससे बात करने आप जाते हैं, पड़ोसी को समझाने जाते हैं और वो झगड़ने के मूड में रहता है, आपका बात नहीं सुनता है या फिर उल्टा कुछ बोलता है, तो आप ऑडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। जैसे पॉकेट में मोबाइल रखे हुए हैं, ऑडियो रिकॉर्डिंग आप स्टार्ट कर चुके हैं तो उसका आवाज़ उसमें साउंड रिकॉर्ड हो जाएगा। आप उसको समझा रहे हैं, वो कुछ उल्टा पुल्टा बोल रहा है या फिर ये बोल रहा है मैं ये करूँगा, आप क्या कर लोगे, बहुत सारी बातें वगैरह वगैरह कुछ भी वो बोलता है तो उसमें तो ये साबित हो ही जाएगा कि वो बंदा आपका बात नहीं सुन रहा है, आपको परेशान कर रहा है, आप जो भी कह रहे हैं उसको वो उल्टा बोल रहा है। तो इस तरह का ऑडियो रिकॉर्डिंग भी आपके पास हो जाता है तो वो भी सबूत के तौर पर माना जाता है। तो अब क्या करना है, मैं तो सबूत के बारे में बता दिया कि आपको क्या सबूत इकट्ठा करना है। वीडियो भी कर सकते हैं, फोटोग्राफी भी कर सकते हैं, इसके अलावा ऑडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। तो ये हो गया आपका सबूत। तीनों में से कोई एक चीज़ भी कर लेते हैं, ये हो गया आपका सबूत। अब क्या करना है आपको कि आपके इलाके का जो एसडीएम है, जिसे सब डिविजनल मजिस्ट्रेट कहा जाता है, तो एसडीएम के पास आपको जाना है। एसडीएम के पास जाकर वहाँ पर आपको एक आवेदन देना है लिख के, वहाँ पे एक आवेदन देना है आपको। साथ में जो सबूत आपके पास है, जैसे कि फोटोग्राफी किए हुए हैं तो उसका प्रिंट निकलवा ले, अगर वीडियो रिकॉर्डिंग किया हुआ है तो उसे आप एक सीडी में कन्वर्ट करा ले, या फिर ऑडियो रिकॉर्डिंग है तो उसे भी सीडी में कन्वर्ट करा ले, या फिर आप ये नहीं करना चाहते हैं तो जो चीज़ आपके वीडियो रिकॉर्डिंग ऑडियो रिकॉर्डिंग में है उस चीज़ को आप टाइपिंग करा ले, उसी बात को आप टाइपिंग करा ले और जो मेन मेन पॉइंट है उसे हाईलाइट कर दे और इसे आवेदन के साथ अटैच करके एसडीएम कार्यालय में जमा करा दे। एसडीएम कार्यालय में जब उसे रिसीव कराएंगे आप तो आपको एक रिसीविंग भी मिल जाएगा वहाँ से। तो ये तो शिकायत आपका दर्ज हो गया। आप एसडीएम के पास आवेदन देने जा रहे हैं तो सिंगल ही आप आवेदन देंगे क्योंकि आप परेशान हैं। लेकिन अगर उस व्यक्ति से और भी कोई परेशान है, और भी कोई उस कूड़ा कचरा से परेशान है, और भी कुछ नाला के लेकर परेशानी है उससे, वो रास्ता ब्लॉक कर रहा है उससे और लोगों की परेशानी हो रही है, तो और लोगों को भी इसमें सम्मिलित कर ले और ग्रुप में आवेदन करे, मतलब उसको भी इसमें शामिल कर ले। अगर दो लोग, तीन लोग, चार लोग, पांच लोग मिल के अगर आवेदन करते हैं, एक ही आवेदन में सभी का सिग्नेचर करके आवेदन करते हैं तो इससे ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा। लेकिन अगर कोई साथ देने वाला नहीं है, अगर कोई बोलना नहीं चाहता है, सामने आना नहीं चाहता है, तो आप अकेले भी आवेदन दे सकते हैं। अब क्या होगा, जब आप आवेदन देंगे एसडीएम के पास तो एसडीएम क्या करेगा कि संबंधित थाने, मतलब कि उस आवेदन को फॉरवर्ड करके थाने से रिपोर्ट मांगेगा, जो आपका चौकी होगा या फिर थाना होगा आपके नज़दीकी, उससे रिपोर्ट मांगेगा। तो उसमें पंद्रह दिन का समय होता है, पंद्रह दिन का समय होता है। कभी-कभी एसडीएम अगर मामला ज़्यादा गंभीर है, उसे लगता है कि मामला गंभीर है, मारपीट भी हो सकता है, कुछ हादसा भी हो सकता है, तो पंद्रह दिन से कम का भी टाइम दिया जाता है। तो पुलिस एसडीएम को रिपोर्ट कर देगा। जब रिपोर्ट कर देगा तो उसके बाद होगा क्या कि एसडीएम उसके बाद नोटिस करेगा, डायरेक्ट उस व्यक्ति को, मतलब आपके Padosi को नोटिस करेगा। आपके Padosi को वहां हाजिर होकर किसी भी हाल में किसी भी कीमत पर जवाब देना पड़ेगा। अगर वो हाजिर नहीं होता है sdmcourt में, जवाब वहां पर नहीं देता है, तो फिर उसकी परेशानी बढ़ जाएगी। इसे sdmcourt का अवहेलना माना जाएगा। लेकिन वो हाजिर नहीं होता है, नोटिस मिलने के बाद भी हाजिर नहीं होता है और फिर से आपको परेशान करता ही रहता है, वो परेशान करता ही रहता है, उसे फर्क नहीं पड़ता है, उसे लगता है कि नहीं इससे कुछ होने वाला नहीं है, ये तो ऐसे ही आवेदन दे दिया है, कुछ नहीं कर पाएगा ये मेरा। तो आपको क्या करना है, फिर दोबारा आपको एक और एप्लीकेशन लगा देना है एसडीएम के पास कि नोटिस मिलने के बाद, उस व्यक्ति को नोटिस मिलने के बाद और ज़्यादा मुझे परेशान करने लगा और परेशानी होने लगी है, वो मुझे धमकी देने लगा है या फिर गाली गलौज करने लगा है या फिर जान से मारने की धमकी देने लगा। इस तरह का एक और एप्लीकेशन आपको एसडीएम के पास दे देना है। जब आवेदन आप दे देंगे दोबारा तो एसडीएम उसके बाद पुलिस को ऑर्डर करेगी, सीधा थाने को ऑर्डर करेगी कि प्रशासन का बात वो नहीं मान रहा है, कोर्ट का बात भी नहीं मान रहा है। तो उसके साथ होगा क्या कि आईपीसी के सेक्शन 188 के तहत उस पर कार्रवाई होगी। ये 188 कब लगता है? जब कोई सरकारी पदाधिकारी का बात नहीं माना जाता है, उसका ऑर्डर को नहीं माना जाता है, कानून का उल्लंघन किया जाता है, सरकारी आदेश होने के बाद भी कोई सरकारी आदेश को नहीं मान रहा है तो उसमें 188 की कार्रवाई की जाती है। तो फिर उस व्यक्ति पर 188 की कार्रवाई की जाएगी। इसके तहत उस व्यक्ति को, जो आपका Padosi है, जो बार-बार गलती कर रहा है, उसे एक महीने का जेल भी हो सकता है, साथ में जुर्माना भी हो सकता है, मतलब एक महीने का जेल प्लस जुर्माना भी उसे भुगतना पड़ सकता है। इसके अलावा वो अगर इस बात को लेकर या फिर कोई भी बात को लेकर आपसे लड़ाई करने लगता है, झगड़ा करने लगता है, गाली गलौज करने लगता है, मारपीट करने की धमकी देता है या फिर मारपीट कर लेता है या फिर आपको और ज़्यादा परेशान करने लगता है, तो फिर आपको क्रिमिनल प्रोसीजर कोड 107 के तहत उस पर कार्रवाई के लिए sdmcourt में ही आवेदन देना होगा। फिर से जब देंगे तो उस व्यक्ति पर 107 के तहत कार्रवाई होगी और उसे बार-बार गलती करने की वजह से, बार-बार वो गलती कर रहा है, इसीलिए इस बार पुलिस उसे 151 के तहत अरेस्ट करेगी, मतलब गिरफ्तार करेगी, क्योंकि वो 2-3 बार कानून का उल्लंघन कर चुका है। बार-बार ना कोर्ट की बात मान रहा है, ना पुलिस का बात मान रहा है, ना आपका बात मान रहा है, इसीलिए यह लास्ट स्टेज होगा और पुलिस उसे गिरफ्तार करके कोर्ट में हाजिर करेगी। हाँ, उस Padosi से अगर आपका किसी प्रकार का कोई नुकसान हुआ है, आपको परेशान किया है, आपको काम में नुकसान हुआ है, क्योंकि आपको इतना परेशान कर दिया है कि आपको बार-बार कोर्ट दौड़ना पड़ रहा है, बार-बार शिकायत करना पड़ रहा है और ये चीज़ साबित भी हो चुकी है, तो आपको करना क्या पड़ेगा, अगर हर्जाना लेना चाहते हैं उससे, अपना हैरानी परेशानी का खर्च लेना चाहते हैं उससे, तो आप civilcourt में अपना नुकसान, अपना हैरानी परेशानी के लिए आप सिविल केस भी कर सकते हैं उस पर। हाँ, इसमें थोड़ा टाइम लगता है, थोड़ा समय लगता है सिविल केस में, लेकिन इस चीज़ की गारंटी होती है, 90% गारंटी होती है कि आपको हैरानी परेशानी का नुकसान का भरपाई कोर्ट दिलवा कर रहेगी। अगर आपका सब चीज़ ठीक रहा, आपका सब चीज़ सही साबित हो गया, जैसे कि आपने आवेदन SDM के पास दिया था पहली बार, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड 133 के तहत आपने पहली बार आवेदन दिया था, जो मैंने आपको बताया, शिकायत किया था, उसके अलावा आपने दोबारा आवेदन दिया, फिर भी वो बंदा नहीं सुन रहा है, फिर आपने तिबारा आवेदन दिया, मतलब इस तरह दो तीन बार आप परेशान हो गए, तो इससे ये साबित हो जाता है कि आपको सही में परेशान किया गया है, सही में बेवजह दोहराया गया है। आपके पास वीडियो ऑडियो रिकॉर्डिंग सब कुछ रहेगा, SDmcourt में जो आपने आवेदन दिया वो भी प्रूफ आपके पास रहेगा, नोटिस के कॉपी आपके पास रहेगा। इस आधार पर उससे हर्जाना खर्चा हैरानी परेशानी के लिए आप civilcourt में केस दायर कर सकते हैं उस पर। इसके लिए आपको पहले कोर्ट जाना होगा, पहले केस कर देते हैं उस पर हर्जाना खर्चा अपना नुकसान के लिए, तो चांसेज रहता है, ज़्यादा चांसेज रहता है कि आपको हर्जा खर्चा मिलेगा ही मिलेगा। क्योंकि जो इंसान बार बार गलती करता है, जो इंसान बार बार गलती करता है, उसके लिए SDmcourt में आवेदन जरूर एक बार दे, फिर दोबारा आवेदन जरूर दे, फिर परेशान कर रहा है, और कार्रवाई के लिए जरूर निर्देशित करवाए। अगर नहीं कराएंगे तो ऐसे ही आपके साथ होता रहेगा, आपको ऐसे ही परेशान करता रहेगा। बहुत सारे पड़ोसी ऐसे भी होते हैं जो जानबूझ के परेशान करते हैं, दबंग होते हैं, कहते हैं इस सबसे कुछ नहीं होगा, लेकिन फिर भी आप ये प्रोसेस में जाए। इससे क्या होगा पता है? इससे ये होगा कि आपके पास एक प्रूफ रहेगा, आपने SDM को आवेदन दिया, वहाँ से पुलिस चौकी में आवेदन गया, फिर यहाँ पर जो रिपोर्ट हुआ, फिर उसको नोटिस हुआ, फिर आपने दोबारा आवेदन दिया, सबका कॉपी अपने पास रखे। इससे क्या होगा कि भविष्य में, भविष्य में किसी प्रकार का आपके साथ हादसा होता है, आपके साथ कोई दुर्घटना होता है, आपके साथ कहीं मारपीट होता है, आपके साथ कोई अनहोनी हो जाता है, तो उस पड़ोसी को ही दोषी माना जाएगा, क्योंकि वही आपका दुश्मन माना जाएगा, क्योंकि आप उसके खिलाफ कई कई बार कंप्लेन कर चुके होते हैं और बार बार वो आपको परेशान करता रहता है, बार बार आपको धमकाता रहता है। तो ये काम जरूर आप कर लें। पहला ऑप्शन मैंने आपको जो दिया कि पड़ोसी अगर हल्का फुल्का परेशान कर रहा है, हल्का फुल्का कोई दिक्कत आ रही है, तो पहले तो आप बात करें, जो मैंने आपको बताया, पहले बात करें, प्यार से पेश आए, कोशिश करें कि संबंध अच्छा रखे, क्योंकि पड़ोसी ही एक दूसरे के काम आते हैं, बाहर के लोग काम नहीं आते हैं, तो थोड़ा एडजस्ट करने की कोशिश करें, थोड़ा कंप्रोमाइज़ भी करने की कोशिश करें। लेकिन ये मैं ऑप्शन इसलिए बताया हूँ कि बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है, वो आपकी भावना को नहीं समझ रहा है, उसके मन में यही है कि हमें परेशान करना है आपको, या फिर आपसे जल के ऐसा करता है, या आपसे किलस के ऐसा करता है, तो ये ऑप्शन मैं आपको बताया हूँ। जो कानूनी प्रक्रिया है इसे आप आगे बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, इससे संबंधित या फिर किसी भी कानून से संबंधित या फिर किसी भी सब्जेक्ट पर या फिर कोई सरकारी योजना, गवर्नमेंट योजना के बारे में जानकारी चाहते हैं, कुछ भी किसी प्रकार का जानकारी चाहते हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। कोई नए टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं वो भी कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं उस टॉपिक पर वीडियो बना दूंगा। अगर मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार आप आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बगल में बेल घंटी है उसको भी दबा लीजिए, और वीडियो को तो आपने लाइक कर ही दिया है, अगर नहीं किया है तो कर दे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जो आप ही के मुद्दे पर होगा। तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों।